दोस्तों नमस्कार, ये है Margdarshan For Civil Services, मैं अनुराग चौधरी। दोस्तों, उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग द्वारा आयोजित किए जाने वाले प्रारंभिक अर्हता परीक्षा यानी पेट परीक्षा के महत्वपूर्ण प्रश्नों के अभ्यास सेट में हम सॉल्व करेंगे सामान्य ज्ञान और करंट अफेयर्स के महत्वपूर्ण प्रश्नों का प्रैक्टिस सेट, जो आपके आगामी परीक्षाओं के लिए बहुत ही उपयोगी है। प्रश्नों को सॉल्व करते समय हम उनकी व्याख्या भी करते चलेंगे ताकि आप प्रश्नों को आसानी से समझ सकें और कुछ अन्य महत्वपूर्ण तथ्यों को जान सकें। तो आइए शुरू करते हैं पेट परीक्षा यानी प्रारंभिक अर्हता परीक्षा के लिए सामान्य ज्ञान और करंट अफेयर्स के महत्वपूर्ण प्रश्नों का प्रैक्टिस सेट संख्या दो। पहला प्रश्न है दोस्तों, निम्नलिखित में से किस देश की सीमा भारत के साथ नहीं लगती है? ऑप्शन है आपके नेपाल, ईरान, म्यांमार और बांग्लादेश। तो सही उत्तर क्या हो जाएगा? सही उत्तर ईरान। आप जानते हैं कि भारत के पड़ोसी देश कौन-कौन से हैं। जब उस आधार से आप इस प्रश्न को सॉल्व करेंगे तो आप जान पाएंगे कि नेपाल, म्यांमार और बांग्लादेश की सीमा भारत के साथ लगती है, जबकि ईरान की सीमा भारत के साथ नहीं लगती है। अगला प्रश्न है दोस्तों, क्षेत्रफल की दृष्टि से भारत का सबसे बड़ा राज्य कौन सा है, आपको बताना है। ऑप्शन है महाराष्ट्र, मध्य प्रदेश, राजस्थान और तमिलनाडु। तो वर्तमान में क्षेत्रफल की दृष्टि से भारत का सबसे बड़ा राज्य राजस्थान है। ऑप्शन सी आपका सही उत्तर है। दोस्तों, राजस्थान का क्षेत्रफल तीन लाख बयालीस हजार दो सौ उनतालीस वर्ग किलोमीटर है। इसके बाद मध्य प्रदेश और महाराष्ट्र का स्थान आता है। तो क्षेत्रफल की दृष्टि से भारत का सबसे बड़ा राज्य राजस्थान। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा युग्म गलत है, आपको बताना है। घूमर राजस्थान सही है, बिहू बिहार सही नहीं है, भांगड़ा पंजाब सही है और लावड़ी महाराष्ट्र सही है। तो याद रखिएगा दोस्तों, इसमें राज्य और नृत्य का मिलान करना है। असम का बिहू है, देखिए बिहू असम का नृत्य है और यह त्यौहार है, बिहार का नहीं। तो याद रखिएगा घूमर राजस्थान का, बिहू असम का, भांगड़ा पंजाब का और लावड़ी महाराष्ट्र का है। तो ऑप्शन बी आपका गलत युग्म है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा पुरस्कार साहित्यिक कार्य के लिए दिया जाता है? अर्जुन पुरस्कार, अशोक चक्र, व्यास सम्मान या गीता चोपड़ा पुरस्कार। तो सही उत्तर व्यास सम्मान। आप जानते हैं कि जो व्यास सम्मान है ये भारतीय साहित्य के लिए दिया जाने वाला पुरस्कार है और व्यास सम्मान ज्ञानपीठ पुरस्कार के बाद दूसरा सबसे बड़ा पुरस्कार है। के के बिड़ला फाउंडेशन के द्वारा स्थापित ये पुरस्कार दस वर्षों में प्रकाशित हिंदी भाषा की पुस्तकों को लेखन के लिए दिया जाता है। अर्जुन पुरस्कार भारत का दूसरा सबसे बड़ा खेल पुरस्कार है। अशोक चक्र और गीता चोपड़ा पुरस्कार ये वीरता के लिए दिए जाते हैं।
एक प्रश्न और आप जान लीजिए कि वर्ष 2022 का व्यास सम्मान ज्ञान चतुर्वेदी को उनके उपन्यास पागल खाना के लिए दिया गया है। अगला प्रश्न बहुत ही आसान सा है कि अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस प्रतिवर्ष कब मनाया जाता है? तो 21 जून को। अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस प्रतिवर्ष 21 जून को मनाया जाता है। पहला अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस 21 जून 2015 को मनाया गया था। वर्ष 2023 में इस दिवस का मुख्य विषय या थीम वसुधैव कुटुंबकम के लिए योग है और इस वर्ष योग दिवस पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी संयुक्त राष्ट्र मुख्यालय के योग कार्यक्रम में शामिल हुए। अगला प्रश्न है विश्व खाद्य कार्यक्रम यानी वर्ल्ड फूड प्रोग्राम संयुक्त राष्ट्र की खाद्य सहायता शाखा है, इसका मुख्यालय कहाँ है? ब्रुसेल्स में, पेरिस में, न्यूयॉर्क में या फिर रोम में? तो आपको बताना है विश्व खाद्य कार्यक्रम जो कि संयुक्त राष्ट्र की खाद्य सहायता शाखा है, इसका मुख्यालय कहाँ पर है? तो सही उत्तर रोम में, ऑप्शन डी। दोस्तों याद रखिएगा विश्व खाद्य कार्यक्रम संयुक्त राष्ट्र की खाद्य सहायता शाखा है, इसका मुख्यालय रोम इटली में है और विश्व खाद्य कार्यक्रम वर्ष 1961 में, याद रखिएगा 1961 में स्थापित किया गया था। अगला प्रश्न है the man who made the elephant dance, बहुत ही महत्वपूर्ण एक पुस्तक है। The man who made the elephant dance, dance किस प्रसिद्ध उद्यमी की आत्मकथा है? तो सही उत्तर doctor Verghese Kurien, option B. याद रखिएगा the man who made the elephant dance प्रसिद्ध उद्यमी डॉक्टर वर्गीज कुरियन की आत्मकथा है। अगला प्रश्न है भारत के संविधान में निर्धारित की गई लोकसभा में सदस्यों की अधिकतम संख्या हो सकती है कितनी? पाँच सौ सैंतालीस, पाँच सौ पैंतालीस, पाँच सौ बावन या पाँच सौ पचास? तो सही उत्तर है 550। दोस्तों लोकसभा के सदस्य जनता द्वारा प्रत्यक्ष निर्वाचन से चुने जाते हैं। इसके सदस्यों की अधिकतम संख्या पाँच सौ बावन, इसमें 530 राज्यों से और 20 संघ राज्यों से और दो एंग्लो इंडियन समुदाय से हो सकती थी, ये पहले था। लेकिन 104वें संविधान संशोधन अधिनियम 2019 के द्वारा लोकसभा और राज्य विधानसभाओं में जो आंग्ल भारतीय समुदाय का प्रतिनिधित्व था, उनके लिए अब सदस्यों को नामित करने की व्यवस्था समाप्त कर दी गई है और अब लोकसभा के सदस्यों की अधिकतम संख्या 550 हो सकती है। ऑप्शन डी आपका सही उत्तर है। अगला प्रश्न है उन्नीस सौ इक्यानवे में नई आर्थिक नीति में अपनाई गई मुख्य रणनीति क्या थी? उदारीकरण, निजीकरण, वैश्वीकरण या उपर्युक्त सभी? तो सही उत्तर है उपर्युक्त सभी, ऑप्शन डी। तो दोस्तों भारत में वर्ष उन्नीस सौ इक्यानवे में नई आर्थिक नीति अपनाई गई जो मुख्यतः उदारीकरण यानी लिबरलाइजेशन, निजीकरण प्राइवेटाइजेशन और वैश्वीकरण यानी ग्लोबलाइजेशन पर आधारित थी।
अगला प्रश्न है, हरित क्रांति में किसे शामिल नहीं किया गया है? गांव की सड़कों के सुधार को, बीजों की अधिक उपज देने वाली किस्मों को, सिंचाई की अच्छी तरह से विकसित प्रणाली के उपयोग को या खेती में उन्नत तकनीक के उपयोग को। तो किसे शामिल नहीं किया गया है? गांव की सड़कों के सुधार को इसमें शामिल नहीं किया गया है। ऑप्शन ए आपका सही उत्तर है। अगले प्रश्न पर चलते हैं। निम्नलिखित में से किस वर्ष में भारतीय रिजर्व बैंक ने शहरी सहकारी बैंकों के लिए लाइसेंसिंग नीति को उदार बनाया था? उन्नीस सौ अंठानवे, दो हज़ार एक, उन्नीस सौ तिरानवे या उन्नीस सौ पंचानवे में? तो सही उत्तर उन्नीस सौ तिरानवे में याद रखिएगा। वर्ष उन्नीस सौ तिरानवे में भारतीय रिजर्व बैंक ने सहकारी बैंकों के लिए लाइसेंसिंग नीति को उदार बनाया था और इसके द्वारा देश में शहरी सहकारी बैंकों की संख्या में वृद्धि हुई थी। अगला प्रश्न है, वर्कला, चौवारा, चवाक्कड़ और नत्तिका किस राज्य के समुद्र तट हैं? कर्नाटक, महाराष्ट्र, तमिलनाडु या केरल? तो सही उत्तर है केरल। याद रखिएगा, वर्कला, चौवारा, चवाक्कड़ और नत्तिका ये केरल राज्य के समुद्र तट हैं। अगला प्रश्न है दोस्तों, राष्ट्रीय विकास परिषद यानी नेशनल डेवलपमेंट काउंसिल एनडीसी का गठन कब हुआ था, आपको बताना है। तो सही उत्तर उन्नीस सौ बावन में, ऑप्शन बी आपका सही उत्तर हो जाएगा। तिथि है 6 अगस्त उन्नीस सौ बावन। दोस्तों आप जान लीजिए कि 6 अगस्त उन्नीस सौ बावन को राष्ट्रीय विकास परिषद यानी नेशनल डेवलपमेंट काउंसिल की स्थापना की गई। राष्ट्रीय विकास परिषद एक संविधानेतर निकाय है, इसका अध्यक्ष प्रधानमंत्री होता है और राष्ट्रीय विकास परिषद जो योजनाएं थीं उनको अंतिम रूप से अनुमोदित करती है और राष्ट्रीय विकास को प्रभावित करने वाली सामाजिक और आर्थिक नीतियों की समीक्षा करके आवश्यकता अनुसार अपने सुझाव देती है, जिससे निर्धारित लक्ष्य को प्राप्त किया जा सके। अगला प्रश्न है, न्यूटन का पहला नियम किस रूप में जाना जाता है? घर्षण का नियम, आघूर्ण का नियम, जड़त्व या गति का नियम? तो उत्तर है न्यूटन का पहला नियम जड़त्व के नियम के रूप में भी जाना जाता है। न्यूटन के प्रथम नियम के अनुसार कोई वस्तु विरामावस्था अथवा गतिज अवस्था में है तो वह तब तक उसी अवस्था में रहेगी जब तक उस पर कोई बाह्य बल कार्यरत न हो। इसको जड़त्व का नियम भी कहते हैं। अगला प्रश्न है, किसे आनुवांशिकी का जनक कहा जाता है? Father of genetics. याद रखिएगा, ऑप्शन है आपके डार्विन, मेंडल, लैमार्क या डिब्रिज। तो सही उत्तर क्या हो जाएगा? सही उत्तर Gregor Johann Mendel, option B. दोस्तों याद रखिएगा कि दोस्तों आनुवांशिकी के जनक ग्रेगर जॉन मेंडल हैं। इसी तरह शरीर क्रिया विज्ञान के जनक क्लाउड बर्नार्ड हैं, भूगर्भ शास्त्र के जनक जेम्स हट्टन हैं, जीव विज्ञान के जनक अरस्तु और वनस्पति विज्ञान के जनक थियोफ्रेस्टस हैं।
अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस बीमारी को तीन डी बीमारी के नाम से भी जाना जाता है? D for dementia, D for diarrhoea और डाई डर्मेटाइटिस, इसमें तीनों शामिल हैं किस बीमारी को? ऑप्शन है आपके स्कर्वी, ऑस्टियोपोरोसिस, जीरोप्थेल्मिया और पेलाग्रा। तो सही उत्तर क्या हो जाएगा? Pellagra, option D. दोस्तों याद रखिएगा, पेलाग्रा को डी थ्री बीमारी के नाम से जाना जाता है क्योंकि इसमें व्यक्ति को डिमेंशिया, डायरिया और डर्मेटाइटिस तीनों रोग उत्पन्न होते हैं और ये रोग विटामिन बी थ्री यानी नियासिन की कमी से होता है। अगला प्रश्न बहुत ही आसान सा है, ठोस कार्बन डाइऑक्साइड को क्या कहते हैं आपको बताना है। ऑप्शन है हाइपो, बोरेक्स, फिटकरी या सूखी बर्फ। तो सही उत्तर ड्राई आइस यानी सूखी बर्फ। दोस्तों ठोस कार्बन डाइऑक्साइड को सूखी बर्फ या शुष्क बर्फ कहते हैं। सामान्य रूप से कार्बन डाइऑक्साइड गैसीय अवस्था में रहती है, लेकिन जब कार्बन डाइऑक्साइड गैस के सामान्य दबाव को कम किया जाता है तो वो गैस सिकुड़कर ठोस अवस्था को प्राप्त कर लेती है और बर्फ की तरह जम जाती है। अगला प्रश्न है, धोने का सोडा क्या है? Aluminium bicarbonate, sodium bicarbonate, aluminium sulphate या सोडियम कार्बोनेट। तो सही उत्तर है सोडियम कार्बोनेट। दोस्तों आप जान लीजिए, धोने का सोडा या धावन सोडा को सोडियम कार्बोनेट के रूप में जाना जाता है। इसका रासायनिक सूत्र N A two C O three होता है। ये एक अकार्बनिक यौगिक है जिसका उपयोग जल की अस्थायी कठोरता दूर करने और कपड़े की धुलाई के लिए किया जाता है। अगला प्रश्न संविधान और राज्य व्यवस्था से है कि भारतीय संविधान का निम्नलिखित में से कौन सा अनुच्छेद विधि के समक्ष समता के अधिकार से संबंधित है? तो आप जानते हैं ये अनुच्छेद है अनुच्छेद चौदह, ऑप्शन बी आपका सही उत्तर हो जाएगा। और आप जान लीजिए भारतीय संविधान में जो अनुच्छेद चौदह है दोस्तों, ये विधि के समक्ष समता अथवा समानता के अधिकार से संबंधित है। अगला प्रश्न है, भारतीय संविधान का अनुच्छेद चौवालीस नागरिकों के लिए समान नागरिक संहिता किससे संबंधित है? राज्य के नीति निदेशक सिद्धांतों से, केंद्र सरकार से, राज्य सरकार से या भारतीय नागरिकों के मौलिक अधिकार से? तो सही उत्तर क्या हो जाएगा? सही उत्तर राज्य के नीति निदेशक सिद्धांतों से। क्यों? तो आप जानते हैं कि भारतीय संविधान के भाग चार के अनुच्छेद छत्तीस से इक्यावन तक राज्य के नीति निदेशक तत्वों का उल्लेख किया गया है और अनुच्छेद चौवालीस नागरिकों के लिए समान नागरिक संहिता, अनुच्छेद अड़तालीस से पर्यावरण संरक्षण और सुधार के बारे में जो है व्यवस्था करता है। दोस्तों निदेशक जो नीति निदेशक सिद्धांत हैं ये वाद योग्य या न्याय योग्य नहीं है, इसे न्यायालय द्वारा प्रवर्तित या लागू नहीं किया जा सकता है। कल्याणकारी राज्य की संकल्पना का समावेश भी नीति निदेशक सिद्धांतों के आधार पर किया गया है।
अगला प्रश्न, संविधान सभा के पहले अस्थायी अध्यक्ष कौन थे? तो आप जानते हैं Sachchidanand Sinha, doctor Sachchidanand Sinha, option D. 9 दिसंबर 1946 को संविधान सभा की पहली बैठक की अध्यक्षता अस्थायी अध्यक्ष डॉक्टर सच्चिदानंद सिन्हा ने की थी, लेकिन 11 दिसंबर 1946 को संविधान सभा ने डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को निर्विरोध संविधान सभा के अस्थायी अध्यक्ष के रूप में निर्वाचित किया। अगला प्रश्न है, केंद्र राज्य संबंध किस अनुसूची में है? सातवीं, आठवीं, छठवीं या नौवीं में? तो सही उत्तर है सातवीं अनुसूची में। दोस्तों, <clears throat> संविधान के अनुच्छेद 246 के तहत केंद्र और राज्यों के मध्य विधायी शक्तियों के बंटवारे के लिए तीन सूचियां, संघ सूची, राज्य सूची और समवर्ती सूची की व्यवस्था की गई है, जिसे संविधान की सातवीं अनुसूची में वर्णित किया गया है। अगला प्रश्न भी राजव्यवस्था से ही है कि अधीनस्थ न्यायालयों का पर्यवेक्षण कौन करता है? उच्चतम न्यायालय, जिला न्यायालय, उच्च न्यायालय या फिर संसद? तो सही उत्तर क्या हो जाएगा? सही उत्तर उच्च न्यायालय, ऑप्शन सी। दोस्तों, भारतीय संविधान के अनुच्छेद 227 के अंतर्गत उच्च न्यायालय को सभी अधीनस्थ न्यायालयों के अधीक्षण या पर्यवेक्षण की शक्ति प्राप्त है। अगला प्रश्न है, सुभाष चंद्र बोस ने फॉरवर्ड ब्लॉक की स्थापना किस वर्ष की थी? 1936, 1937, 1938 या उन्नीस सौ उनतालीस में? तो सही उत्तर उन्नीस सौ उनतालीस में। देखिए उन्नीस सौ, अ, कब? अ, दोस्तों उन्नीस सौ उनतालीस में हो जाएगा सही उत्तर, ऑप्शन डी सही उत्तर हो जाएगा। दोस्तों, नेताजी सुभाष चंद्र बोस 1938 में हरिपुरा और उन्नीस सौ उनतालीस में त्रिपुरी में कांग्रेस के अध्यक्ष बने थे। उन्नीस सौ उनतालीस में कांग्रेस की अध्यक्षता से त्यागपत्र देकर उन्होंने फॉरवर्ड ब्लॉक की स्थापना की और वर्ष 1941 में जर्मनी चले गए। उन्होंने वर्ष उन्नीस सौ तिरालीस में आज़ाद हिंद फौज की कमान संभाली। उन्हें नेताजी के नाम से जाना जाता है और उन्हें नेताजी की उपाधि जर्मन विदेश मंत्रालय ने दिया था। अगला प्रश्न है दोस्तों, किस घटना के बाद महात्मा गांधी ने असहयोग आंदोलन वापस लिया था? आपको बताना है। यहाँ पर देखिए, चौरी चौरा घटना, गोलमेज सम्मेलन, बंगाल विभाजन या जलियांवाला बाग हत्याकांड। तो उत्तर है आपका चौरी चौरा घटना, ऑप्शन ए। दोस्तों आप जान लीजिए 4 फरवरी 1922, 4 फरवरी 1922 डेट याद रखिएगा। 4 फरवरी 1922 को चौरी चौरा की घटना से क्षुब्ध होकर महात्मा गांधी ने असहयोग आंदोलन वापस ले लिया था और 12 फरवरी 1922 को बारदोली में हुई कांग्रेस की बैठक में आंदोलन को स्थगित करने का निर्णय लिया गया था। <clears throat> अगला प्रश्न है, स्वराज पार्टी के गठन किसकी असफलता के बाद हुआ? असहयोग आंदोलन, भारत छोड़ो आंदोलन, सिविल नाफरमानी आंदोलन या स्वदेशी आंदोलन? तो उत्तर है असहयोग आंदोलन। दोस्तों, आप जान लीजिए, असहयोग आंदोलन की असफलता के बाद स्वराज पार्टी, कांग्रेस खिलाफत स्वराज पार्टी का गठन जनवरी 1923 में सी आर दास और मोतीलाल नेहरू ने किया। सी आर दास इसके अध्यक्ष और मोतीलाल नेहरू इसके महासचिव थे। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किसने 1935 के अधिनियम के बारे में कहा था, एक कार जिसमें ब्रेक तो है पर इंजन नहीं है? जवाहरलाल नेहरू, सी राजगोपालाचारी, महात्मा गांधी या एस सी बोस? तो सही उत्तर हो जाएगा जवाहरलाल नेहरू, ऑप्शन ए। दोस्तों, 1935 के अधिनियम के बारे में जवाहरलाल नेहरू ने टिप्पणी की थी, एक कार जिसमें ब्रेक तो है पर इंजन नहीं। वे वर्ष उन्नीस सौ सैंतालीस से उन्नीस सौ चौंसठ तक भारत के प्रधानमंत्री रहे थे। अगला प्रश्न है, हिंदुस्तान सोशलिस्ट रिपब्लिकन एसोसिएशन यानी एच एस आर ए गठित की गई थी किसके द्वारा? सुभाष चंद्र बोस के द्वारा, रास बिहारी बोस के द्वारा, चंद्रशेखर आज़ाद या सरदार भगत सिंह के द्वारा? तो सही उत्तर है चंद्रशेखर आज़ाद के द्वारा। दोस्तों, सितंबर 1928 में चंद्रशेखर आज़ाद के नेतृत्व में दिल्ली के फिरोज शाह कोटला मैदान में एच एस आर ए यानी हिंदुस्तान सोशलिस्ट रिपब्लिकन एसोसिएशन की स्थापना हुई। इसका उद्देश्य भारत में एक समाजवादी गणतंत्रवादी राज्य की स्थापना करना था। और आप जान लीजिए कि साइमन कमीशन के विरोध के समय लाला लाजपत राय पर लाठियों पर प्रहार करने वाले सहायक पुलिस जो साइमन कमीशन साइमन सांडर्स की दिसंबर 1928 में भगत सिंह, चंद्रशेखर आज़ाद और राजगुरु द्वारा हत्या की गई थी और ये इस संगठन की पहली क्रांतिकारी गतिविधि थी। एच एस आर ए के दो सदस्यों भगत सिंह और बटुकेश्वर दत्त ने 8 अप्रैल उन्नीस सौ उनतीस को केंद्रीय असेंबली में उस समय बम फेंका जब ट्रेड डिस्प्यूट बिल और सेफ्टी बिल पर बहस चल रही थी। इसका उद्देश्य सरकार को डराना मात्र था। अगला प्रश्न है, गौतम बुद्ध का वास्तविक नाम क्या था? आपको बताना है। तो गौतम बुद्ध का वास्तविक नाम सिद्धार्थ था और उनका जन्म कपिलवस्तु के निकट लुम्बिनी नामक ग्राम में आम्रकुंज में पाँच सौ तिरसठ ईसा पूर्व में हुआ था। उनके पिता शुद्धोधन शाक्य गण के प्रधान थे और माया देवी कोलीयगढ़ राज्य की कन्या थी। गौतम बुद्ध बचपन में सिद्धार्थ के नाम से जाने जाते थे। उनतीस वर्ष की अवस्था में उन्होंने गृह त्याग किया, जिसे बौद्ध ग्रंथों में महाभिनिष्क्रमण कहा गया है।
अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस वर्ष में कार्नवालिस कोड लागू किया गया? सत्रह सौ तिरानवे, अठारह सौ सत्तावन, सत्रह सौ तेईस या अठारह सौ पाँच में? तो उत्तर है आपका सही उत्तर सत्रह सौ तिरानवे, ऑप्शन ए। दोस्तों सत्रह सौ तिरानवे में कार्नवालिस कोड लागू किया गया था। कार्नवालिस कोड या कार्नवालिस संहिता शक्तियों के पृथक्करण के सिद्धांत पर आधारित थी, जिसके तहत कर और प्रशासन को पृथक कर दिया गया। अगला प्रश्न है, हड़प्पा सभ्यता के निम्नलिखित स्थलों में से कौन सा स्थल पाकिस्तान में स्थित नहीं है? देखिए, सोरतगई, कोटदीजी, बालाकोट और चन्हूदड़ो। तो सही उत्तर क्या हो जाएगा? सही उत्तर शोरतुघई, ऑप्शन ए हो जाएगा। दोस्तों हड़प्पा सभ्यता का जो स्थल है सोरतुघई अफगानिस्तान में है, कोटदीजी, बालाकोट और चन्हूदड़ो ये पाकिस्तान में स्थित हैं। अगला प्रश्न है, किस स्तंभ शिलालेख में समुद्रगुप्त की उपलब्धियाँ अभिलिखित की गई हैं जो अपनी विजय के लिए नेपोलियन ऑफ इंडिया के नाम से जाने जाते थे? ऑप्शन है सूर्य स्तंभ, विजय स्तंभ, लौह स्तंभ या इलाहाबाद स्तंभ। तो सही उत्तर है इलाहाबाद स्तंभ लेख, ऑप्शन डी। बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है दोस्तों, इलाहाबाद स्तंभ शिलालेख में समुद्रगुप्त की उपलब्धियाँ अभिलिखित की गई हैं। इस स्तंभ पर समुद्रगुप्त के संधि विग्रहिक हरिषेण ने संस्कृत भाषा में प्रशंसात्मक वर्णन प्रस्तुत किया है, जिसे प्रयाग प्रशस्ति कहा गया है। इसमें समुद्रगुप्त की विजयों का उल्लेख है और इतिहासकार विंसेंट स्मिथ ने समुद्रगुप्त की वीरता और विजयों पर मुग्ध होकर उसे भारत के नेपोलियन की संज्ञा दी है। अगला प्रश्न है, शिवाजी का जन्म कब हुआ और उन्होंने छत्रपति की उपाधि कब धारण की थी? तो सही उत्तर है दोस्तों, शिवाजी का जन्म 1672 में सलहार के युद्ध में मुगलों, शिवाजी का जन्म जो है ये सोलह सौ सत्ताईस या 1630 में शिवनेर के दुर्ग में हुआ था और उनकी मृत्यु जो है 1680 में हुई थी। तो यहाँ पर सही उत्तर क्या हो जाएगा? आप देखिए 1627 और 1674, थोड़ा सा जन्म पर विवाद है। और आप जान लीजिए कि दोस्तों शिवाजी का जन्म 1627 या 1630 में शिवनेर के दुर्ग में हुआ था। शिवाजी ने 1674 में राज्याभिषेक के बाद छत्रपति की उपाधि धारण की और 1680 में शिवाजी की मृत्यु हुई थी। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस भारतीय राज्य में उत्तर पूर्वी मानसून के कारण अक्टूबर और नवंबर के दौरान वर्षा होती है? ऑप्शन है उत्तर प्रदेश, महाराष्ट्र, तमिलनाडु या मध्य प्रदेश। तो सही उत्तर है तमिलनाडु, ऑप्शन सी। दोस्तों याद रखिएगा कि रेगिस्तानी क्षेत्र तमिलनाडु राज्य में उत्तर पूर्वी मानसून के कारण अक्टूबर और नवंबर के दौरान वर्षा होती है।
अगला प्रश्न है, रेगिस्तानी क्षेत्र में किस प्रकार की वनस्पति सामान्य रूप से पाई जाती है? हर्बेसियस, झाड़ी, बेलें या वृक्ष? तो उत्तर है झाड़ी। दोस्तों, रेगिस्तानी क्षेत्र कम वर्षा, विरल वनस्पति और उच्च तापमान वाले क्षेत्र होते हैं। यहाँ झाड़ी प्रकार की वनस्पति सामान्य रूप से पाई जाती है। अगला प्रश्न है, प्रायद्वीपीय भारत की सबसे लंबी नदी कौन सी है? तो आप जानते हैं भारत की प्रायद्वीपीय नदी प्रणाली में गोदावरी नदी सबसे बड़ा जल संभर, एक अपवाह द्रोणी को दूसरे से अलग करने वाली सीमा जिसे जल विभाजक कहा जाता है वो है। और गोदावरी नदी प्रायद्वीपीय भारत की सबसे लंबी नदी है। इसकी लंबाई चौदह सौ पैंसठ किलोमीटर है और इसे दक्षिण गंगा के नाम से भी जाना जाता है। ये नदी महाराष्ट्र में नासिक के त्र्यंबकेश्वर से निकलती है और बंगाल की खाड़ी में गिरती है और ये देश के दूसरे सबसे बड़े नदी तंत्र का निर्माण करती है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित युग्मों में से कौन सा युग्म पहाड़ी दर्रों के संदर्भ में सही है? बोमडीला हिमाचल प्रदेश आपका गलत है, हिमाचल नहीं बल्कि अरुणाचल प्रदेश है। नाथुला, दोस्तों नाथुला सिक्किम अरुणाचल प्रदेश में नहीं, ये सिक्किम में है। लिपुलेख उत्तराखंड आपका सही है और रोहतांग जो है ये उत्तराखंड, ये रोहतांग सिक्किम नहीं बल्कि हिमाचल प्रदेश में है। तो आपसे पूछा गया है कि कौन सा सही सुमेलित है। ऑप्शन सी आपका सही सुमेलित है, लिपुलेख दर्रा उत्तराखंड में है, जबकि बोमडीला हिमाचल प्रदेश में नहीं अरुणाचल प्रदेश में, नाथुला अरुणाचल में नहीं सिक्किम में, और रोहतांग ये सिक्किम में नहीं बल्कि हिमाचल प्रदेश में स्थित दर्रा है। अगला प्रश्न है, किस भारतीय शहर को भारत का मानचेस्टर कहा जाता है? तो उत्तर है अहमदाबाद को। ऑप्शन डी आपका सही उत्तर है। अहमदाबाद को भारत का मानचेस्टर कहा जाता है। ये गुजरात राज्य में साबरमती नदी के किनारे है और दक्षिण भारत का मैनचेस्टर कोयम्बटूर को कहा जाता है। अगला प्रश्न है, भारतीय हरित क्रांति की जन्मस्थली क्या है? पंतनगर, बंगलौर, कानपुर या दिल्ली? तो सही उत्तर है पंतनगर, ऑप्शन ए। दोस्तों, भारत में हरित क्रांति का प्रारंभ उन्नीस सौ छियासठ से माना जाता है और भारत में हरित क्रांति लाने में कृषि विश्वविद्यालय पंतनगर का महत्वपूर्ण योगदान है, इसलिए इसे हरित क्रांति की जन्मस्थली भी कहा जाता है। तो ये प्रश्न बहुत ही महत्वपूर्ण है, आप याद कर लीजिएगा। दोस्तों, भारतीय हरित क्रांति की जन्मस्थली पंतनगर विश्वविद्यालय है। अगले प्रश्न पर आते हैं, ये मिलान करना है देश और मुद्रा का। तो यूक्रेन की मुद्रा जो है रिवनिया है, भूटान की मुद्रा आप जान लीजिए नगुलट्रम है, और क्यूबा की मुद्रा, क्यूबा की मुद्रा आपका पेसो हो जाएगा, और रोमानिया की रोमानियन ल्यू। तो तीन, एक, चार और दो, तो ऑप्शन ए आपका सही सुमेलित हो जाएगा।
अब आइए करंट अफेयर से संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्नों को सॉल्व कर लेते हैं, जो आपके परीक्षाओं के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं दोस्तों, पहला प्रश्न है कि अगस्त 2023 में यूथ ट्वेंटी शिखर सम्मेलन 2023 कहाँ आयोजित किया गया? नोएडा, वाराणसी, लखनऊ या फिर आगरा में? बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है ये आपके लिए, करंट अफेयर्स के प्रश्न जो हैं इंपॉर्टेंट हैं। तो सही उत्तर है 17 से 20 अगस्त 2023 तक जी ट्वेंटी के अंतर्गत यूथ ट्वेंटी शिखर सम्मेलन का आयोजन उत्तर प्रदेश के वाराणसी में किया गया। ऑप्शन बी आपका सही उत्तर है। दोस्तों, ये सम्मेलन युवा कार्यक्रम विभाग, युवा कार्यक्रम और खेल मंत्रालय, भारत सरकार के द्वारा आयोजित किया गया था। अगला प्रश्न है, देश के पहले हाइड्रोजन ईंधन से जुड़े उद्योग की स्थापना कहाँ की जाएगी? बंगलुरु, पुणे, जमशेदपुर या बोकारो में? तो उत्तर है जमशेदपुर में, ऑप्शन सी। आप जान लीजिए कि देश के पहले हाइड्रोजन ईंधन से जुड़े उद्योग की स्थापना Messrs TCPL green energy solution private limited द्वारा झारखंड के जमशेदपुर में की जाएगी। अगला प्रश्न है, अगस्त 2023 में किस राज्य में भारत का पहला कृषि डेटा एक्सचेंज और कृषि डेटा प्रबंधन फ्रेमवर्क लॉन्च किया गया है? उत्तर प्रदेश, महाराष्ट्र, केरल और तेलंगाना। तो सही उत्तर है तेलंगाना, ऑप्शन डी। दोस्तों, आप जान लीजिए कि अगस्त 2023 में भारत का पहला कृषि डेटा एक्सचेंज और कृषि डेटा प्रबंधन फ्रेमवर्क तेलंगाना राज्य के हैदराबाद में लॉन्च किया गया। ए डी ई एक्स को कृषि क्षेत्र के लिए एक डिजिटल सार्वजनिक बुनियादी ढांचे के रूप में विकसित किया गया है। अगला प्रश्न है, 15 अगस्त 2023 को प्रसिद्ध सामाजिक कार्यकर्ता और सुलभ इंटरनेशनल के संस्थापक डॉक्टर बिंदेश्वर पाठक का निधन हो गया। उन्हें किस वर्ष पद्म भूषण से सम्मानित किया गया था? तो सही उत्तर आपका हो जाएगा 1991 में, ऑप्शन सी। दोस्तों, प्रसिद्ध सामाजिक कार्यकर्ता और सुलभ इंटरनेशनल के संस्थापक डॉक्टर बिंदेश्वर पाठक को वर्ष 1991 में पद्म भूषण से सम्मानित किया गया था। उन्होंने वर्ष 1970 में सुलभ इंटरनेशनल की स्थापना की थी। अगला प्रश्न है, जुलाई 2023 में कौन सा राज्य आधिकारिक तौर पर लंपी त्वचा रोग पॉजिटिव राज्य घोषित किया गया है? झारखंड, नागालैंड, ओडिशा और छत्तीसगढ़। तो सही उत्तर क्या हो जाएगा? सही उत्तर आपका हो जाएगा नागालैंड, ऑप्शन बी। दोस्तों, जुलाई 2023 में नागालैंड राज्य को आधिकारिक तौर पर लंपी त्वचा रोग पॉजिटिव राज्य घोषित किया गया और लंपी त्वचा रोग को गांठदार त्वचा रोग के नाम से भी जाना जाता है।
अगला प्रश्न है, विश्व का सबसे बड़ा संग्रहालय कहाँ बनाया जाएगा? न्यूयॉर्क, पेरिस, नई दिल्ली या सेंट पीटर्सबर्ग? तो सही उत्तर है नई दिल्ली, ऑप्शन सी। दोस्तों, दुनिया का सबसे बड़ा संग्रहालय नई दिल्ली नॉर्थ और साउथ ब्लॉक में बनाया जाएगा। इस संग्रहालय का नाम युगे युगीन भारत राष्ट्रीय संग्रहालय होगा। अगला प्रश्न है, प्रतिष्ठित लोकमान्य तिलक राष्ट्रीय पुरस्कार 2023 किसे प्रदान किया गया है? योगी आदित्यनाथ, नरेंद्र मोदी, डॉक्टर के सिवन या डॉक्टर एस सोमनाथ को? तो सही उत्तर आपका हो जाएगा नरेंद्र मोदी को, ऑप्शन बी। दोस्तों, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को प्रतिष्ठित लोकमान्य तिलक राष्ट्रीय पुरस्कार 2023 दिया गया है। उन्हें ये पुरस्कार उनके शानदार नेतृत्व और लोगों में देशभक्ति की भावना जगाने के लिए दिया गया है। अगला प्रश्न है, जुलाई 2023 में शुरू की गई मेरा गांव मेरी धरोहर परियोजना का उद्देश्य भारत के कितने गांव का सांस्कृतिक मानचित्रण करना है? साढ़े सात लाख, सात लाख, साढ़े छः लाख या छः लाख? तो सही उत्तर है साढ़े छः लाख। दोस्तों, जुलाई 2023 में शुरू की गई मेरा गांव मेरी धरोहर परियोजना का मुख्य उद्देश्य एक व्यापक आभासी मंच पर भारत के सभी राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों में विस्तारित साढ़े छः लाख गांव का सांस्कृतिक मानचित्रण करना है और ये परियोजना के आज़ादी का अमृत महोत्सव के एक हिस्से के रूप में राष्ट्रीय सांस्कृतिक मानचित्रण मिशन के अंतर्गत संस्कृति मंत्रालय द्वारा शुरू किया गया है। नौवां प्रश्न है, अगस्त 2023 में नौवें राष्ट्रमंडल संसदीय संघ यानी सीपीए भारत क्षेत्र सम्मेलन 2023 कहाँ आयोजित हुआ? उदयपुर, जयपुर, बंगलुरु या पुणे? तो सही उत्तर है उदयपुर में। दोस्तों, 21-22 अगस्त 2023 को नौ नौवां राष्ट्रमंडल संसदीय संघ भारत क्षेत्र सम्मेलन 2023 राजस्थान के उदयपुर में आयोजित हुआ। इस सम्मेलन का मुख्य विषय डिजिटल युग में लोकतंत्र और सुशासन को मजबूत करना है। अगला प्रश्न और आज के प्रैक्टिस सेट का आखिरी प्रश्न है, जून 2023 में किस राज्य के पुलिस विभाग द्वारा राज्य में अपराधियों और माफियाओं से निपटने के लिए ऑपरेशन कन्विक्शन नामक नई पहल शुरू की गई है? तो हरियाणा, मध्य प्रदेश, झारखंड या उत्तर प्रदेश में? तो सही उत्तर है उत्तर प्रदेश, ऑप्शन डी। दोस्तों, जून 2023 में उत्तर प्रदेश पुलिस द्वारा राज्य में अपराधियों और माफियाओं से निपटने के लिए ऑपरेशन कन्विक्शन नामक नई पहल शुरू की गई है और इसके तहत पॉक्सो एक्ट के तहत दर्ज बाल यौन शोषण के मामलों के अतिरिक्त गोहत्या, धर्म परिवर्तन, बलात्कार और हत्या आदि से जुड़े बीस मामलों में आरोप पत्र दाखिल होने के तीस दिन के अंदर सजा दी जा सके। तो दोस्तों, ये था आज का वीडियो उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग द्वारा आयोजित किए जाने वाले प्रारंभिक अर्हता परीक्षा के लिए सामान्य ज्ञान और करंट अफेयर से संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्नों का प्रैक्टिस सेट, जो आपके आगामी परीक्षाओं के लिए बहुत ही उपयोगी है। आप इन प्रश्नों को तैयार कर लीजिए। वीडियो आपको कैसा लगा हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और इस channel Margdarshan For Civil Services को सब्सक्राइब करें। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। नमस्कार दोस्तों।